Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम legend of dragon king series को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जायान बोल रही होती है कि नहीं, हमें इसे नहीं मारना चाहिए। मतलब वो एक्चुअली में मना ही कर रही होती है उसे ख़त्म करने के लिए और उससे कुछ भी रिंग वगैरह ऑब्टेन करने के लिए। तो एपिसोड नंबर 78 की स्टार्टिंग होती है। वो सारे हैरान होते हैं। जायान बोल रही होती है कि हमने ऐसे तो काफ़ी ज़्यादा साउल बीस्ट को मारा है, पर उन सभी ने पहले हमारे ऊपर अटैक किया था। हमने सिर्फ सेल्फ डिफेंस के तौर पर अटैक किया उनके ऊपर। इस टाइम हम इसके घर में आ गए और इसको मारने की हम कोशिश कर रहे हैं अपने खुद के फायदे के लिए। मैं ऐसी चीज़ें नहीं कर सकती हूँ। जिसे बोल रहा होता है अगर तुमने डिसाइड कर लिया गिव अप करने का तो मुझे छोड़ दो मेरे ऊपर, हम इसे बेच भी सकते हैं। जायान उसे जमा देती है और बोलती है बकवास करना बंद करो। वुलिन सोच रहा होता है कि जायान सही बोल रही है, जो थ्री आइड गोल्डन लाइन है वो इनोसेंट है, हम ही ऐसे इंसान है जो इसके घर में घुस आए थे। क्या ये सही है हमारे लिए साउल बीस्ट को मारना? क्या साउल बीस्ट इविल है? क्या वो लोगों को चोट पहुंचाते हैं? या फिर ये हमारी जो भूख है, लालच है, इसने उन्हें एक तरीके से ख़त्म कर दिया, पूरे तरीके से एक्सटिंक्ट कर दिया है। अगर साउल बीस्ट सच्ची मुच्ची हिस्ट्री का एक हिस्सा बन के रह जाएंगे तो क्या होगा इंसानियत का? वुलिन बोल रहा होता है ठीक है हम इसे नहीं मारते हैं, तुम्हारा कोई और आइडिया है? गुई बोलती नहीं। जायन बोल रही होती नहीं कुछ भी नहीं। गुई बोल रही होती जीजी ने मना ही किया और मतलब जायन ने उसे जमा के रखा होता है। वुलिन बोल रहा होता है ठीक है चलो यहाँ से चलते हैं, मुझे लगता है कि जो बड़ा वाला है वो कुछ ही टाइम पे आ जाएगा यहाँ पे। जीजी ऐसे जाते हुए बोल रहा होता है कि हमें कुछ भी नहीं मिला। जायन बोल रही होती नहीं हमें एक्सपीरियंस मिला, हम थ्री आइड गोल्डन लाइन से मिले। जीजी बोल रहा होता है हाँ ऑलमोस्ट खत्म ही हो जाते हैं उसके हाथों, वो जा रहे होते हैं, उन्हें रास्ता मिल जाता है बाहर का। वुलिन बोल रहा होता है सभी एक दूसरे को फॉलो करो, गुम मत हो जाते। जायन बोल रही होती ठीक है। तभी जो बीस्ट होता है वो बड़ा सा वो केव के बिल्कुल सामने आ जाता है और अंदर देख रहा होता है। जीजी जोर से चलाता है, वुलिन बोलते है ध्यान से। वो जो बीस्ट होता है वो अटैक करने लगा पड़ा होता है अपने फायर का। जो फायर होती है वो पूरे तरीके से केव को फिल कर रही होती है। एक बहुत बड़ी एक्सप्लोजन होती है। वुलिन जैसे अपनी आंखें खोलता है वो मतलब बाहर आ गया होता है, उनकी एक्चुअल में डेथ हो गई होती है। वो स्क्रीन की तरफ देख रहे होते हैं, वहाँ पे जो बड़ा सा लाइन होता है वो अपने बच्चे को प्यार कर रहा होता है। शन बोल रही होती है कि ट्रायल में तुम्हें कुछ भी नहीं मिला, क्या तुम्हें दुख है इस बात का? वुलिन बोलते हैं मेरे को कोई भी दुख नहीं है। जीजी बोल रहा होता है ऐसे कांपते हुए कि हाँ मुझे भी कोई भी दुख नहीं है। जायन बोल रही थी मुझे भी नहीं। कोई बोल रही होती है मुझे भी नहीं। शन बोल रही होती है जो चैलेंज हमने तुम्हें नाइन ट्रायल में दिया था वो सबसे ज़्यादा खतरनाक था, मतलब मुश्किल था, पर तुम चारों ने ऐसा डिसीजन लिया जिसने हमारी इमेजिनेशन को ही पार कर लिया। जीजी बोल रहा होता है हाँ मेरी इमेजिनेशन से पार निकल गया। जीजी को ज़्यादा लालची है। शन बोल रही थी मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें मतलब बेवकूफ़ बनाया पहले, पर ये जो ट्रायल है ये एक्चुअली में तुम्हारे करेक्टर को टेस्ट करने के लिए था। नाइन ट्रायल में तुम्हें चॉइस मिलनी थी, किसे ट्रेजर साउल रिंग और साउल बोन मिलनी थी, वो सिर्फ इल्यूजन थी, वो हम ऐसे ही बोल रहे थे। जीजी बोल रहे थे क्या क्या इसका मतलब हम साउल बोन को पा नहीं सकते थे और अब्जॉर्ब नहीं कर सकते थे? शान बोल रही होती हाँ वो सिर्फ इल्यूजन थी, उसके अलावा कुछ भी नहीं था।
जीजी गुस्से से बोलते तुमने पहले क्यों नहीं बताया हमें? शान बोल रही होती है कि अगर तुमने थ्री आइड गोल्डन लाइन को मार दिया होता और डिसाइड कर लिया होता कि किसे स्पॉइल्स मिलने हैं मतलब किसी चीज़ मिलनी है तो सभी को छः पॉइंट्स मिलते। पर तुम चारों ने डिसाइड किया कि तुमने साउल बोन नहीं लेनी है किसी ने भी तो ये हमारी इमेजिनेशन से पार ही है तुम्हारा डिसीज़न। एक्चुअल में शर्क अकेडमी ने कभी नहीं बोला कि ऐसे साउल बीस्ट को ख़त्म करना है, क्योंकि तुमने देख ली है खुद ही, साउल बीस्ट भी लिविंग बींग्स हैं। अगर तुम शर्क के स्टूडेंट्स बनोगे तो तुम्हें हमेशा एक चीज़ याद रखनी है कि तुम्हें कभी भी great great star Dao forest में नहीं जाना है साउल बीस्ट को हंट करने के लिए। और जैसे तुम्हारी परफॉर्मेंस थी इस ट्रायल में, मैं तुम्हें फुल स्कोर के अलावा कुछ भी नहीं दे सकता। शान बोल रही होती है कि हाँ मैं तुम्हें एक चीज़ बता देती हूँ, अगर तुम इस ट्रायल में फेल हो जाते तो शर्क अकेडमी तुम्हें रिजेक्ट कर देती, अगर तुम्हारे पूरे के पूरे एट्टी पॉइंट्स भी क्यों नहीं होते फिर भी। अगर तुम्हारे पास करेक्टर ही नहीं है, तुम अच्छे इंसान ही नहीं हो, तो बाकी चीज़ें कुछ भी मैटर नहीं करती अगर तुम्हारे पास टैलेंट भी होगा फिर भी। वुलिन बोलता है जीजी ऐसे बोल रहा होता है कि अच्छी बात मैं स्मार्ट हूँ, मैंने तुम सभी को बोला नहीं कि साल बोन नहीं लेनी थी हमें। गुई गुस्से से बोल रही होती क्या झूठे। शान बोलती है कि चलो रिजल्ट दिखाती हूँ मैं तुम्हें, मतलब बताती हूँ। फिर ऐसे इस ट्रायल के बाद जीजी के पास सिक्सटी पॉइंट्स होते हैं, मतलब सिक्सटी वन पॉइंट्स, जुएन के पास सिक्सटी पॉइंट्स होते हैं, गुयू के पास फिफ्टी एट पॉइंट्स होते हैं और Tang Wu Lin के पास सेवेंटी पॉइंट्स होते हैं। शान बोल रही होती है कि तुम तीनों इस एग्जाम को पास कर चुकी हो, कंग्रेचुलेशन, मुझे फॉलो करो, अब हम लास्ट एग्जाम रूम में चलते हैं। मतलब सिक्सटी पॉइंट चाहिए तो सिर्फ गुयू बची हुई है जिसको सिर्फ दो पॉइंट्स की जरूरत है। फिर ऐसे वो एक जगह पहुंच जाते हैं। शान बोल रही होती है एल्डर्स जो स्टूडेंट कैंडिडेट्स है वो आ चुके हैं। वो जो ओल्ड मैन होता है वो वहाँ पे आ जाता है, एल्डर काई भी वहाँ पे आ जाती है। शान बोल रही होती है कि जो टेन ट्रायल है इसे थ्री होल रिव्यू भी बोला जाता है। जो तीनों एल्डर्स हैं वो तुम्हारी पहले की परफॉर्मेंस को इवेलुएट करेंगे और तुम्हें स्कोर देंगे जो कि तुम्हारे टोटल में ऐड होगा। जिसे गुस्से से बोल रहा होता है एल्डर काई द्वारा क्यों है यहाँ पे, वो तीनों एल्डर्स वहाँ पे बैठे होते हैं। ओल्ड मैन बोल रहा होता है फुल मार्क्स मिले तुम्हें सात ट्रायल्स के लिए और दो ट्रायल्स में तुम्हें जीरो मिला। तुम्हारी परफॉर्मेंस कुछ ज़्यादा ही खतरनाक थी, आउटस्टैंडिंग थी, तुम कुछ ज़्यादा ब्रेव हो, वाइस हो और एक बहुत अच्छे लीडर हो, पर लास्ट ट्रायल तुम्हें करना ही पड़ेगा। वुलिन सोच रहा होता है कि करना ही पड़ेगा। जीजी का नंबर आता है। एल्डर बोल रहा होता है कि जो तुम्हारा जो टैलेंट है वो एवरेज से थोड़ा सा हाई है, तुम्हारी सिचुएशन की अवेयरनेस थोड़ी सी बेकार है, पर तुम्हारे पास हिम्मत है, तुम सामने सामने फाइट कर सकते हो अगर खतरा भी आएगा तुम्हारे मुंह के सामने। तुम्हारी ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी थी, तुम्हें सिक्स पॉइंट्स मिलते हैं। सिर्फ वुलिन को नहीं मिला होता अभी स्कोर, बाकी जीजी को दे दिए होते छः पॉइंट्स। जुआन को बोलते हैं कि तुम्हारा टैलेंट एवरेज है, पर बात यह कि तुम ऐसे ही अपनी कमजोरी से घबराते नहीं हो, तुम्हारा पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो हम तुम्हें सात पॉइंट्स देते हैं। जुआन बोलते शुक्रिया एल्डर। एल्डर बोल रहा होता है कि अब लास्ट गुयू ही है। एल्डर का एक घूर रही होती है गुयू की तरफ। जुआन बोल रही होती है कि शांत हो जाओ गुयू, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम्हें सिर्फ दो पॉइंट चाहिए, तुम डेफिनेटली पास हो जाओगे। ओल्ड मैन बोल रहा होता है गुयू आगे की तरफ आओ। गुयू आ जाती है, वो एल्डर खांस रहा होता है। एल्डर काई बोलती है चलो मैं अनाउंस करती हूँ रिजल्ट को। वो सभी टेंशन में होते हैं, वो सोच रहे होते हैं कि एल्डर काई क्या करेगी अब। एल्डर काई बोल रही होती है कि गुयू तुम कुछ ज़्यादा घमंडी हो, तुम्हारे खुद के एक्शंस की वजह से तुम्हारी पूरी टीम के ऊपर असर पड़ा था, तुम ऐसे तो गिफ्टेड हो, ओवरऑल मैं तुम्हें सिर्फ एक ही पॉइंट देती हूँ, तुम्हारे टोटल पॉइंट्स फिफ्टी नाइन है, तुम फेल हो चुके हो, तुम्हें हम इस अकेडमी में एक्सेप्ट नहीं करते हैं। एल्डर काई बोल रही होती है गुयू की कि अब तुम जा सकते हो। वुलिन गुयू की तरफ देख के उसे आवाज लगाता है। एल्डर काई बोल रही होती है उस टाइम अगर तुमने मना नहीं किया होता तो वुलिन बोल पड़ता है, वो बोलता है मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता हूँ। गुयू देख रही होती है वुलिन की तरफ, एल्डर काई भी हैरान होती है। शन सोच रही होती है कि मतलब बात है कि अगर गुयू इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करती तो मतलब होता भी सही, Tang Wu Lin ऐसे क्यों बोल रहा है। गुयू वुलिन की तरफ देख के बोलती है कि मतलब मतलब उसे आवाज ही लगाती है। वुलिन बोलता है कि रिस्पेक्टेड एल्डर्स, क्या मैं जान सकता हूँ कि शर्क अकेडमी फेयर है यहाँ पे? एल्डर काई बोल रही होती है कि कुछ भी इस वर्ल्ड में फेयर नहीं होता है, अगर तुम फेयर चाहते हो कि ये दुनिया बने तो तुम्हारे पास स्ट्रेंथ होनी चाहिए, जस्टिस के लिए लड़ना पड़ता है, ऐसे फ्री चीज नहीं होती है जो ऐसे ही कोई भी दे देता है, तुम्हें खुद के ऊपर ही रिलाई करना पड़ता है। वुलिन बोल रहा तो शुक्रिया तुम्हारी एडवाइस के लिए, मैंने सीखा इससे, अगर ऐसे यहाँ पे चीजें चलेंगी तो एल्डर्स मैं दोबारा बोलता हूँ, मतलब मैं शर्क अकेडमी में अपनी एडमिटेंस नहीं देता हूँ, मतलब मैं नहीं आना चाहता हूँ शर्क अकेडमी में। एक दिन जब मैं स्ट्रॉन्ग बनूंगा मैं आऊंगा यहाँ पे जस्टिस। एल्डर का हैरानी से बोलती है कि क्या मना कर रहे हो तुम शर्क अकेडमी में आने के लिए? गुयू भी हैरानी से बोलते Tang Wu Lin तुम, मतलब सभी कुछ ज्यादा हैरान हो जाते Tang Wu Lin के इस वर्डिंग को सुन के। वुलिन बोल रहा था कि तुम दोनों को मुझे फॉलो करने की कोई जरूरत नहीं है, ये सिर्फ मैं और गुयू हैं, तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है इससे, तुम यहाँ पे रहो और अपनी कल्टीवेशन को इम्प्रूव करो। जीजी और जायान एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। जीजी बोलता है ठीक है कैप्टन, वो वहां से चल पड़ता है। बस जाते हुए बोल रहा होता है कि उस टाइम जब तुमने इस बेयर को डिफीट कर दिया था और मुझे अवेंज किया था, मैंने कसम खाई थी कि मैं अपनी पूरी जिंदगी तुम्हें फॉलो करूंगा, मैं तभी स्ट्रॉन्ग बन सकता हूँ अगर मैं तुम्हें फॉलो करूंगा, इसलिए मैं भी नहीं आना चाहता हूँ शर्क अकेडमी में। कैप्टन क्या तुम मुझे छोड़ के जाना चाहते हो यहाँ पे? ऐसा मैं नहीं करने दे सकता हूँ तुम्हें, मैं भी नहीं रहना चाहता हूँ इस बूढ़ी ग्रैंड माँ के साथ, मैं तुम्हें फॉलो करूंगा। वुलिन बोल रहा होता है वो तुम्हारी बात सुन सकती है, ऐसे एल्डर का गुस्सा होती है। वुलिन बोल रहा था जायान तुम्हें अपने आप के ऊपर प्रेशर नहीं डालना है हमें फॉलो करने के लिए। जायन बोल रही होती है कि मैं कभी चाहती नहीं थी साल मास्टर बनना, वो सिर्फ मेरा ओल्ड मैन है जो मुझे फोर्स करता रहता था, और ऊपर से यहाँ का जो प्रेशर है वो कुछ ज़्यादा हाई है मेरे लिए, सूट नहीं करता है, वो वहाँ से चल पड़ती है। वुलिन बोल रहा था चलो वापस चलते हैं अब। शान काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होती है। वुलिन बोल रहा होता है कि टीचर शान मुझे माफ़ कर दो, मुझे लगता है कि हम इतने भी ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं है शर्क के स्टूडेंट्स बनने के लिए, ये एक टाइम पे मेरा सपना था पर मेरा सपना अब टूट चुका है। मैं क्या जान सकता हूँ कि टीचर वो कहाँ पे है? शान को ज़्यादा कंफ्यूज होती है, गुयू को ज़्यादा इमोशनली हो जाती है एक तरीके से। तब जो ओल्ड मैन होता है वो बोलता है कि बेवकूफ़ हो तुम, बहुत जोर से चिल्लाता है। वुलिन बोल रहा होता है क्या? ओल्ड मैन बोल रहा होता है कि ठीक है तुम कुछ ज़्यादा ही स्टबर्न हो, तुमने माननी नहीं होती किसी की बात, वही चीज़ मतलब उसी इंसान ने तुम्हें इस तरीके की चीज़ें सिखाई होंगी, अब तुम जा सकते हो यहाँ से, दफा हो जाओ। सभी कंफ्यूज होते हैं। शान बोल रही होती है कि मैं तुम्हें बताती हूँ, ये जो एल्डर है ये टीचर वू का टीचर है और मेरा भी तुम्हारा ग्रैंड टीचर है ये। वुलिन बोलता है ग्रैंड टीचर, वो सभी ग्रीट करते हैं उसे और ऐसे बोल रहे होते हैं, मतलब झुक जाते हैं। वो बोल रहा होता है ओल्ड मैन थोड़ा अपना गुस्सा शांत करके कि तुम क्या सोच रहे हो, तुम काफी ज्यादा अमेजिंग हो, तुम यहाँ पे आए क्यों ऐसे अपना घमंड दिखाने के लिए कि तुम किसी की बात नहीं मानते हो, तुम्हें पता भी है कि एफर्ट्स क्या होते हैं। ऐसा बोलते हैं जैसा टीचर होता है वैसे स्टूडेंट होते हैं, तुम कुछ ज्यादा ही बात ना मानने वाले बेवकूफ हो। शान सोच रही होती है कि एल्डर ये वर्ड्स तुम्हारे खुद के ऊपर ही अप्लाई नहीं हो रहे हैं। बाकी वो तीनों मतलब चारों भी सोच रहे होते हैं कि टीचर वो कैसे इसके स्टूडेंट बन गए। और मैं बोल रहा होता है कि तुम मेरे को गुस्सा गुस्सा दिला रहे हो तुम सभी। जायन बोल रहे होते ग्रैंड टीचर क्या मैं एक क्वेश्चन पूछ सकती हूँ तुमसे? वैसे वुलिन के पास आके बोलते कैप्टन एक तरीका यहाँ पे रुकने का। वुलिन बोलते क्या है वो? गुई खांसती है और बोलते ग्रैंड टीचर मैं क्या एक क्वेश्चन पूछ सकती हूँ? जो ग्रैंड टीचर होता है वो बोलते ठीक है। गुई बोल रही होती मतलब जायन बोल रही होती ग्रैंड टीचर क्या ग्रैंड में तुमसे ज्यादा अमेजिंग है? और मैंने बोल रहा होता है कि हम बराबरी के हैं। जायन बोल रही होती है ग्रैंड टीचर ऐसा बोला जाता है कि एक टीचर हमेशा के लिए एक फादर होता है, टीचर वो ने तुम्हें फादर की तरह ट्रीट किया तो तुम हमारे ग्रैंड फादर हुए। हमारे पास काफी पॉइंट्स होते हैं इस एग्जाम को पास करने के लिए अगर ग्रैंड माँ ने इंटरफेयर नहीं किया होता। क्या ये इसी वजह से हो रहा है कि तुम मुझसे डरते हो? तुम बात क्यों नहीं कर रहे हो? तुम्हें रोकना चाहिए, तुम्हारी ग्रैंड डॉटर को यहाँ से निकाला जा रहा है। जायन खतरनाक ही है एक तरीके से। और मैं बोल रहा होता है कि किसी की कभी हिम्मत नहीं पड़ी ऐसा बोलने की, तुम बोल रहे हो कि मैं इससे डरता हूँ इससे। जायन बोल रही होती है कि तुम इससे नहीं डरते हो पर तुम्हें जरा भी फर्क नहीं पड़ रहा कि तुम्हारी ग्रैंड डॉटर को यहाँ से बाहर निकाला जा रहा है। और बोलता है क्या? वो एल्डर काई के पास जाके बोलता है कि तुम मेरी डॉट मतलब ग्रैंड डॉटर को तंग कर रही हो। एल्डर काई बोलती है कि तुम सिर्फ ऐसे इंसान हो जिसकी कोई वाइफ नहीं है, ये ग्रैंड डॉटर कहाँ से आई तुम्हारी? ओल्ड मैन बोलता है मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता तुम क्या बोल रहे हो, आज मैं चाहता हूँ कि चारों बच्चे शर्क अकेडमी को ज्वाइन करें। जायान ऐसे स्माइल कर रही होती है और बाकियों की तरफ इशारा कर देती है। एल्डर काई बोल रही होती है क्या तुम भूल गए हो कि हम Tang Wu Lin को मेकअप ट्रायल के लिए लेके जाने वाले थे? ओल्ड मैन बोल रहा था हाँ मेकअप ट्रायल, जैसे कि शर्क के रूल्स हैं एक स्टूडेंट रिक्वेस्ट कर सकता है अगर उन्हें फुल मार्क्स मिले सभी ट्रायल्स में। तो वुलिन बोल रहा था पर जो फोर्थ ट्रायल था मेरा, एल्डर बोल रहा था मैं तुम्हें फुल मार्क्स देता हूँ फोर्थ ट्रायल में और तुम्हें सिर्फ फिफ्थ ट्रायल द्वारा करना है, जो फिफ्थ ट्रायल है तुम कॉन्फिडेंट हो कर सकते हो तुम। वुलिन बोल रहा था हाँ मैं फुल मार्क्स लाऊंगा। एल्डर काई बोल रही होती इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट मत हो जाओ बच्चे, तुम्हें पता भी है रिक्वायरमेंट्स क्या फुल मार्क्स पाने के। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अगर आपको नेक्स्ट देखना है तो वेट करो, तब तक के लिए you know what to do, description में जाओ, लिंक पे क्लिक करो and subscribe to my other channel. मिलते हैं आपसे, बाय।